सफ़ेद चौखट पर सुनहरी लकड़ी का काम बना हुआ था। वो लब काटते हुए लकड़ी के नक्शो निगार देखने लगी। उनकी पेचो खम में एक मंजर धीरे धीरे उभर रहा था। वो एक सुनहरी दोपहर थी। सूरज बादलों की ओर से निकल के आज खुल के चमका था। कनाडा में बस दो मौसम होते थे, सरमा का मौसम और कंस्ट्रक्शन का मौसम। और ये कंस्ट्रक्शन और ये कंस्ट्रक्शन का मौसम चल रहा था। सड़क किनारे जगह जगह पर तामीराती काम शुरू थे। कहीं रोड ब्लॉक थे, कहीं एस्कीवेटर्स खड़े थे। वो कार लॉक करके डे केयर के दाखिली दरवाजे तक आई और बेल पर उंगली रख दी। हवा से उसके लंबे बाल उड़ रहे थे। चेहरा शफाफ और मुतमईन मुस्कुराहट लिए हुए था। कशमाला, दरवाज़ा खुला और एक हिंदुस्तानी खदोखाल की औरत का चेहरा नुमाया हुआ। उस पर हैरत थी। हेलो, वो मुस्कुराई, मैं बदर को लेने आई थी। गली के दूसरे सिरे पर काम करते मजदूरों के आलात की तेज़ आवाज़ यहाँ तक सुनाई दे रही थी। लेकिन उसने अचंभे से उसे देखा, फिर अपने पीछे शिवा कह रही थी कि तुम बदर को ले गई हो। उसे चंद लम्हे लगे थे बात समझने में। नहीं, मैं तो अभी और एकदम उसकी सारी हिस्सियात जाग गईं। बदर कहाँ है? माला, एक मिनट। शिवा नई इंटर्न है, मैं उसे बुलाती हूँ। बदर कहाँ है? बैग वहीं चौखट पर गिर गया। वो उसे परे धकेल के जूतों समेत अंदर भागी। वहाँ तीन क्लासरूम बने थे। चंद बच्चे बैठे थे। खिलौने, कलरिंग बुक्स, रंग बिरंगी पेंसिल्स। वो एक कमरे से दूसरे में भाग रही थी। आंखों के सामने धुंध छा रही थी। मेरा बेटा कहाँ है? उसने अपने आंसू बहते देखे। कोई उसका हाथ थाम रहा था, कोई उसको पानी लाके दे रहा था। वो मुसलसल नफ़ी में सर हिला रही थी। शेवा कहाँ है? शिवा नजर शिवा नहीं मिल रही थी। वो न जाने कहाँ चली गई थी। मंजर बदला था। वो पुलिस स्टेशन की खिड़की के सामने बैठी थी। उसकी आंखें रो रो के मुतवरम हो रही थीं। इबाद और माही साथ खड़े थे। उसे इबाद के हिलते होंठ और माथे की तेवरी दिखाई दे रही थी। वो तेज़ आवाज़ में ऑफिसर से कुछ कह रहा था। उसने सुनने की कोशिश की। मंजर धुंधला सा गया। सीसीटीवी फुटेज के मुताबिक शिवा बच्चे को लेकर गई थी। शिवा का आईडी कार्ड जाली था। वो बंगाली थी। हम बच्चे को ढूंढ रहे हैं, लेकिन अगर 48 घंटे में बच्चा ना मिले। आंसू उसकी आंखों से बह रहे थे। उसके हाथ कपकपा रहे थे। मंजर बदलता गया। हमें मोर्ग मुर्दा खाने जाना होगा। एक बच्चे की लाश मिली है, उसको पहचानना है। कोई उसे कह रहा था। माही उसका पर्स उठा रही थी। इबाद ने उसको कोहनी से थाम रखा था। वो गीले चेहरे को हथेली से साफ करती जोर से बोली थी, वो बदर नहीं होगा। इस लाश के साथ बदर का स्कूल बैग मिला है। उसमें वो सब चीज़ें हैं जो बदर के पास थी। वो बदर नहीं होगा, वो दोहरा रही थी। चेहरे पर दाने निकल आए थे और आंखों में बेतहाशा खौफ था। अब वो एक सफ़ेद से कॉरिडोर में थी। उसके सिरे पर दरवाज़ा था। उसे इस दरवाजे के पार जाना था। वो लाश वहाँ उनकी मुंतज़र थी। मंजर धुंधला गया। सुनहरी लकड़ी से मुज़य्यन चौखट सामने आई। वो चौंक कर हाल में वापस आई। वो होटल लाउंज में बैठी थी और चौखट खाली थी, लेकिन वो इस शय को पर्स में गिराकर तेज़ी से उठी। वो जानती थी अभी अगले ही लम्हे वो उसको वहाँ देखेगी।
एक लम्हा आके गुजरा और फिर माहिर फरीद चौखट में नमूदार हुआ। वो ओशन रेस्टोरेंट में अपने ऑफिस में बैठी थी, चेहरा उठा के देखा तो एक अजनबी चौखट में खड़ा था। नया bodyguard, military green shirt, pant, सफ़ेद जॉगर्स। मैं कैफ हूँ, सफोरा का कज़न, एक फोटोग्राफर। वो सांस रोके बिना पलक झपके उसे आते देख रही थी। वो उसको नहीं देख रहा था। वो दाएं बाएं मुतलाशी नज़रों से देख रहा था। क्या वो उसे तलाश कर रहा था या उसको तलाश करना नहीं चाहता था? वो सियाह सफ़ेद टाइल से मुज़य्यन फ़र्श पर चलती आगे आ रही थी। वो होटल की लॉबी में पीछे बिछे सोफे पर बैठा था। उसकी बैसाखी का काम देती स्टिक साथ रखी थी। उसे देख के वो खड़ा हुआ। स्टिक धीरे से पैर से धक्का देकर नीचे गिरा दी। चंद कदम के फासले पर वो रुका। फिर उसकी मुतलाशी निगाह माला पर पड़ी। वो थम गया। अलबत्ता चेहरा वैसा ही रहा, सपाट, संजीदा, बर्फ़ के जैसा। माहिर ने उसकी जानिब कदम बढ़ाए। वो वैनकूवर की फार्मर्स मार्केट में खड़ी थी। लकड़ी की मखरूती छत वाली मार्केट। वो झुक के शॉपिंग बैग में कुछ रख रही थी जब उसने किसी ख्याल के तहत सर उठाया। मार्केट की राहदारी एक तरफ मुड़ रही थी और वहां से अगले लम्हे वो चलता आता दिखाई दिया। हुडी पहने, जेबों में हाथ डाले, वो उसके ऐन सामने आके रुका। हल्का से सर हल्का सा सर को खम दिया। उसने सुबह वाला सूट पहन रखा था। जूते वैसे ही चमकदार और बाल जेल से पीछे को सिमटे थे। माला ने भी सर को जुम्बिश दी। ये सलाम था या तशक्कुर, वो फैसला ना कर सकी। वो दोनों एक साथ आमने सामने बैठे। तुम आ गए। उसने चेहरे को संजीदा रखा, अलबत्ता दिल बुरी तरह धड़क रहा था। एक उम्मीद का सिरा। मुझे आना था। कुछ था माहिर फरीद के अंदाज में, एक लाताल्लुकी ठंडक। जैसा कि मैंने बताया, वो खंकारी। गला साफ किया, वो उसकी गर्दन में परोया स्याह फाख्ता वाला नेकलेस देख रहा था। वेटर उनके करीब आने लगा तो माहिर ने नफ़ी में सर हिलाया। वो बुरा मान के पीछे वापस हट गया। मेरा बेटा बदर। उसने अल्फाज जोड़ने चाहे लेकिन नॉट इंटरेस्टेड कशमाला हानम। माहिर के चेहरे पर ज़मानों की लाताल्लुकी थी। मुझे यहाँ आना था इसलिए नहीं कि तुमने बुलाया, बल्कि इसलिए कि मैं तुम्हें याद करवा सकूं कि मैं कौन हूँ और हमारे दरमियान क्या हुआ था। वो उसकी आंखों में देखता हर लफ्ज़ चबा चबा के अदा कर रहा था। कुछ याद आया मैं कौन हूँ? उसकी आंखों में हल्का सा तंज उभरा। माला के लब सख्ती से एक दूसरे में पैवस्त थे और उसने हाथ गोद में धर लिए थे। वो उसके ऑफिस में बोल आई थी जो उसे बोलना था, अब उसकी बारी थी। मैं माहिर फरीद हूँ जो वैनकूवर में तुम्हारे पास मदद मांगने आया था और तुमने क्या किया था? उनके दरमियान मेज़ मेज़ थी, उस पर रखे बासी फूल थे और बरसों की मुसाफत थी। तुम जानती थी मेरी बहन कहाँ है, लेकिन तुमने मुझे नहीं बताया। तुमने मेरी बहन को ख़तरे में डाला और ख़ुद को भी। मैंने किसी को ख़तरे में नहीं डाला। डाला था। तुमने गलत फैसले किए थे, लेकिन तुम ये कभी नहीं मानोगी क्योंकि कशमाला मुबीन हमेशा दुरुस्त होती है। दोनों हाथ उठा के जता के कहा। वो खामोश रही। मैंने तुम्हारे लिए एक रकम की अदायगी की थी जो तुम मुझे बाद में वापस कर सकती थी। मैंने वही किया जो इंसान अपने दोस्तों के लिए करता है, लेकिन तुमने क्या किया? तुमने मेरी तौहीन की, यूं जैसे मैंने कोई जुर्म किया हो। तुमने मुझे अपनी ज़िंदगी से यूं निकाल बाहर किया जैसे मेरी कोई वक़्त ही नहीं।
वो गुस्से में नहीं था, इसका इसका चेहरा बेतासुर था, अलबत्ता आवाज़ में तलखी थी। मैं यहाँ तुम्हारी मदद करने नहीं आया, ये बताने आया हूँ कि हर दफ़ा तुम ये फ़ैसला नहीं कर सकती कि कौन किसकी ज़िंदगी से निकलेगा या उसमें रहेगा। मैंने कह इसने कहते हुए उंगलियों से मेज़ पर दस्तक दी। इस हाथ में पहनी अंगूठी दमकी। मैं तुम्हें और तुमसे जुड़ी हर शय को भुलाकर मूव ऑन कर चुका हूँ। मेरे पास ना इतना वक्त है, ना तवानाई कि मैं तुम्हारे मसले हल करूँ। मैं एक नई ज़िंदगी शुरू करने जा रहा हूँ। तुम मुबारक दो या फातिहा पढ़ो, मैं तुम्हारी मदद करने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। बेहतर है कि तुम यहाँ से चली जाओ। और मेरा बेटा, उसको देखते हुए कशमाला की आंखों में सुर्खी उभरने लगी। अभी नहीं रोना माला, इस शख्स के सामने नहीं। माहिर ने पीछे को टेक लगाई और कंधे उचकाए। मुझे परवाह नहीं। उसके चेहरे पर सर्द मोहरी थी। माला ने बहुत सा थूक निकला। अभी नहीं रोना। तुम्हें मेरे बच्चे पर जरा भी तरस नहीं आता? नहीं। माला ने गोद में रखी मुठ्ठियां भींच ली, इतनी ज़ोर से कि नाखून जिल्द में पैवस्त हो गए। जिस शख्स को आना चाहिए वो इस बच्चे का बाप है। तुम्हें मेरे पास नहीं, ज़ियाद सुल्तान के पास जाना चाहिए था। अब के माहिर के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट और आई। उसमें मलामत थी, तंज था। उसने गहरी सांस ली। हवा नाक से अंदर दाखिल हुई और हलक में अटके आंसुओं में फंस गई। मेरा बेटा गुमशुदा है, क्या तुम इस तकलीफ को नहीं समझते? सो मैं क्या करूं, पुलिस के पास जाओ। टांग पर टांग जमाए शख्स ने कंधे उचका दिए। गई थी, पुलिस ने एक लाश दिखा दी, वो मेरे बेटे की लाश नहीं है। उसने जोर से उंगली से मेज बजाई। आंखें सुर्ख पड़ रही थीं, लेकिन आंसुओं को छलकने की इजाज़त न थी। इस शख्स के सामने नहीं। क्या तुम्हें इस सब से कुछ याद नहीं आता? वो उसकी आंखों में कुछ तलाश कर रही थी। अगर बदर महफूज नहीं है तो हिलाल भी महफूज नहीं है, या शायद। माहिर फरीद पर कोई असर ना हुआ। वो कोट के बटन बंद करता हुआ उठ खड़ा हुआ। पुलिस दुरुस्त कह रही है और तुम्हारा बेटा वाकई मर चुका है। वो तेज़ी से खड़ी हुई, मेज़ पर रखे गिलास को हाथ लगा। वो एक तरफ को लुढ़क गया। पानी मेज़ पर जा गिरा। चंद छींटे माहिर के कलाई में बंधी घड़ी पर गिरे। तुम मेरी मदद नहीं करना चाहते, ना करो, लेकिन दोबारा मेरे बेटे के बारे में ये मत कहना। जिस दिन वो मरेगा मुझे यहाँ से मालूम हो जाएगा। सीने पर उंगली रखी। माहिर ने उसी इत्मीनान से उसे देखा जो तमतमाते चेहरे और भीगी आंखें लिए बहुत गुस्से से उसे देख रही थी। जैसा कि मैंने कहा। माहिर ने झुक के डब्बे से टिश्यू पेपर खींचा। नॉट इंटरेस्टेड। टिश्यू से घड़ी का शीशा नरमी से साफ किया, फिर इस टिश्यू को मेज़ पर रखा और पलट गया। तुमने वादा किया था। वो चंद कदम आगे गया था। इन अल्फाज पर उसके बूट थमे। लाहौर में, वैनकूवर में तुमने वादा किया था कि अगर मैं तुम्हारी बहन की मदद करूं तो तुम मेरे लिए कुछ करोगे। मेरा एहसान होगा तुम्हारे ऊपर। इस वादे का क्या माहिर? माहिर फरीद धीरे से पलटा। वो आंखों में बहुत सी मलामत लिए उसे देख रही थी। हाँ किया था। वो सोगवारियत से मुस्कुराया। मगर मैं ठहरा वादा खिलाफ। फिर वो वापस मुड़ गया। वो जानती थी अब वो नहीं पलटेगा। वो वहीं खड़ी उसे जाते देखती रही। शीशे के दरवाजे में वो राहदारी में आगे बढ़ते माहिर का अक्स देख सकती थी।
दरवाजे के करीब वो रुका। एक बूढ़ी औरत अंदर दाखिल हो रही थी। वो फ़ौरन आगे बढ़ा और उसके लिए दरवाज़ा खोल के एक तरफ खड़ा हो गया। वो मुस्कुरा के उसका शुक्रिया कहती अंदर चली आई। फिर वो बाहर निकल गया। माला गिरने के से अंदाज में सोफे पर गिर गई। आंसुओं के रेले को बहने की इजाज़त मिल गई। वो ज़ारो कतार गालों पर गिरने लगे। दूर खड़े दो वेटर्स ने उसको देखते हुए आपस में सरगोशी की, फिर अफसोस से नफ़ी में सर हिलाते हुए पलट गए। इन आलिशान दीवारों के अंदर उन्होंने अक्सर खूबसूरत लड़कियों को रोते हुए ही देखा है। ये कोई नई बात नहीं है। लिफ्ट के दरवाजे खुले तो राहदारी के सिरे पर फरीद लार की तख्ती दिखाई दी। बाहर से देखने में माहिर फरीद का डुप्लेक्स अपार्टमेंट वैसा ही था, लेकिन एक इजाफा हो चुका था। दरवाजे के बाहर एक सूट में मलबूस गार्ड खड़ा था। माहिर को आते देखकर उसने सर को खम दिया। माहिर ने एक तिकान भरा जवाबी सलाम उसकी तरफ उछाला और की पैड पर कोड पंच किया। दरवाजे का लॉक जूम की आवाज़ से खुल गया। वो कोट बाजू पर डाले कदरे थका थका सा अंदर दाखिल हुआ। झुक के जूते उतारे, फिर जुराबों में मुकैद पैरों से राहदारी में आगे चलता आया। एक हाथे से एक हाथ से टाई की नॉट ढीली कर रहा था। बिलाशुबा वो एक थका देने वाला दिन था। लिविंग रूम की दीवार की खिड़कियों के सियाह पर्दे हटे थे। चार साल में इस अपार्टमेंट में इंटीरियर डेकोर की चंद एक तब्दीलियों के सिवा ज़्यादा कुछ न बदला था। शीशों से बाहर फैली रात और बॉस्फोरस का पानी दिखाई दे रहा था। किनारे पर बंधी कश्तियाँ भी वैसी ही थीं, रंग बिरंगी रोशनियों से मुज़य्यन। माहिर लिविंग रूम के दहाने पर रुक गया। ऊंची खिड़कियों के करीब एक टेपेस्ट्री का फ्लोर स्टैंड रखा था। उसके चौकोर फ्रेम पर एक मोटा कपड़ा लगा था, जिसके वस्त में मुख्तलिफ रंग के धागों से काम किया गया था। चंद एक धागे निकल रहे थे, गोया काम अधूरा था। सात स्टूल रखे वो बैठी थी। झुके उंगलियों से टटोल टटोल के सुई चलाती वो कुछ बुन रही थी। दराज कद दुबली सी लड़की जिसके लंबे घुंघरियाले बाल कमर पर बिखरे थे। उसने सफ़ेद लंबा फ्रॉक पहन रखा था और नीचे टखनों तक आती सफ़ेद टाइट्स थी। पैर नंगे थे, बिना किसी जुराब के। उसके पैरों के करीब एक गोल्डन रिट्रीवर पड़ा था, सुनहरी लंबे बालों वाला कुत्ता जिसके गर्दन में बंधे कॉलर पर जली हरूफ में गाइड डॉग लिखा था। गाइड डॉग ऐसे तरबियत याफ्ता कुत्ते होते हैं जो अंधे लोगों का ख्याल करने और उनको रास्ता बनाने के लिए इस्तेमाल हो, रास्ता बताने के लिए इस्तेमाल होते हैं। माहिर को देख के कुत्ते ने सर उठाया, फिर वापस नीचे रख दिया। माहिर भाई, उसने हाथ रोके बिना पूछा था। हाथों की हरकत बहुत सुस्त थी। कैसी हो हिलाल? वो थकान से कहता, करीब सियाह एल शेप सोफे के सोफे के सिरे पर गिर सा गया। कोट और बैग एक तरफ डाल दिया। क्या हुआ? हिलाल ने चौंक कर चेहरा उस तरफ मोड़ा। अब उसका नीम रुख वाज़ेह हुआ। घुंघरियाले बालों के हाले में उसका चेहरा पहले से दिलकश हो गया था। पंद्रह सोलह साल लड़कियों की नज़ाकत और भूरी सुनहरी आंखों की कशिश। अबरू ताजुब से इकट्ठे किए। आंखें खड़ी घड़ी आंखें खिड़की पर जमी थीं, लेकिन वो उसकी तरफ मुतवज्जो थी। कुछ नहीं, वो नाक की हड्डी को मसलते हुए आंखें बंद किए हुए था।
कुछ हुआ है? उसके धागों में लिपटे हाथ रुक गए। आप अपसेट हैं, शायद गुस्से में हैं। किसी ने गुस्सा किसी ने गुस्सा दिलाया है आपको? माहिर अब सर पीछे को गिराए, आँखें बंद किए, सोफे पर नीम दराज था। आज कशमाला आई थी। माला? वो चौंकी, उसका बेटा खो गया है, उसे मेरी मदद चाहिए। बदर, बिलाल के लब फड़फड़ाए, माहिर ने आँखें खोल के उसे देखा। वो किसी मुजस्मे की तरह स्टूल पे बैठी थी, लंबी गर्दन, मोमी चेहरा, आँखों में अचिम्बा। तुम कुछ जानती हो हिलाल? मोमी मुजस्मे ने गर्दन दाएँ बाएँ हिलाई। बदर को क्या हुआ? मुझे नहीं मालूम, शायद वो मर चुका है और वो यकीन नहीं करना चाह रही। आप उसकी मदद नहीं करेंगे? नहीं, क्योंकि ये मेरा मसला नहीं है। फिर सीधे होते हुए एक तंबीही निगाह उस पर डाली। ना ही ये तुम्हारा मसला है। मगर बदर, मैं उससे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहता, इसलिए ये किस्सा ख़त्म हुआ। वो जल्द वापस चली जाएगी। वो कोट उठाए उठ खड़ा हुआ। हिलाल से ज़्यादा उसने खुद को तसल्ली दी थी। और तुम हिलाल, तुम इस बारे में मुझे कुछ नहीं कहोगी। हिलाल ने हाँ में गर्दन हिला दी, चेहरा वापस मोड़ लिया, उंगलियाँ फिर से धागे को लपेटने लगी। वो कदम कदम चलता उसके करीब आ रुका, उसके कंधे के पीछे से झुककर उसका सर चूमा, फिर चेहरा सीधा करके इसकी टेपेस्ट्री देखी। ऊपर से नीचे तक तीन रंग के धागे फ्रेम में भरे थे। एक तस्वीर उभर रही थी, लेकिन रंगों के इम्तिजाज से ये मालूम ना होता था कि वो क्या बना रही थी। माहिर आगे बढ़ गया। वो एक हाथ से कपड़े को टटोलती और दूसरे में सुई पकड़े इस जगह रखने लगी जहाँ आखिरी टांका लगाया था। सुनहरी कुत्ता कदमों में बैठा अपने पंजे ज़ुबान से चाट रहा था। ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी जब दरवाज़ा खुला, चाबियाँ उछालने की आवाज़ आई, फिर सीटी बजी। कुत्ता एकदम तेज़ी से उठा और दुम हिलाता हुआ दरवाजे की तरफ़ लपका। हेलो लूना, बीरबल की खनकती आवाज़ सुनाई दी। धागे से टांके लगाती हिलाल के होंठ मुस्कुराहट में ढले। चंद लम्हों बाद वो दोनों साथ साथ वापस आए। वो सुनहरी कुत्ता दरअसल मादा थी और उसका नाम लूना था। बीरबल ने अब उसके पीछे खड़े होकर झुके इस टेपिस्ट्री को देखा। आर यू श्योर तुम दुरुस्त रंग इस्तेमाल कर रही हो? हम्म। वो मुबहम सा मुस्कुराई। तुम्हें कैसे मालूम होता है कि कौन सा रंग नीला है और कौन सा सब्ज़? वो मशकूक नज़रों से उसे घूर रहा था। वो मुस्कुरा दी। हर रंग का धागा अलग होता है बी। हर धागे की खुशबू अलग होती है। हर इंसान की भी जैसे उसने आँखें बंद की और नाक से सांस अंदर खींची, जैसे आपने कुछ नया पहना हुआ है, चैन, अंगूठी। बीरबल फरीद के चेहरे की सारी बत्तियाँ जल उठीं। वॉच, उसने झट कलाई आगे कर दी, वो आँखें खोल के मुस्कुरा दी। वो अब उसके करीब एक स्टूल खींच के बैठ रहा था, चेहरा जोश से तमतमा रहा था और अब वो उसे इस घड़ी की तमाम खसूसियात बता रहा था। लूना इन दोनों के करीब, कदमों के करीब फैल के बैठ गई थी। माहिर भाई अपसेट हैं। कुछ देर बाद वो कदरे उदासी से बोली।
माहिर भाई सारी उम्र ही अपसेट रहे हैं। मौजू बदलने पर बीरबल का मुँह जैसे कड़वा हो गया। फिर कुछ याद आया, होंठों पर मुस्कुराहट उभरी। सो, मेरे अंदर कोई दूसरी तब्दीली भी आई है सिवाय घड़ी के? वो दोनों टेपेस्ट्री के फ्रेम के सामने ऊँचे स्टूल्स पर बैठे थे। सफ़ेद फ्रॉक वाली लड़की उसकी तरफ़ रुख किए हुए थी। अलबत्ता उसकी सुनहरी आँखें दूर किसी गैर मुरई नुक्ते पर जमी थीं। मालूम नहीं बीरबल भाई, मैं इसका, मैं किसी का ऑरा सेंस कर सकती हूँ। आपके सारे दिन की रुदाद आपको नहीं बता सकती। उसने जैसे बहुत तहम्मुल से कई दफ़ा की बात दोहराई। अच्छा तो वो वो खंकारा कान खुजाया। उस दिन मैं एक लड़की को तुम्हारे पास लाया था, याद है? तुमने क्या महसूस किया? वो बहुत इश्तियाक से उसे देखता, बज़ाहिर सरसरी अंदाज में पूछ रहा था। मैंने महसूस किया कि वो सादगी से बताने लगी, एक कमज़ोर ऑरा, जल्दी दब जाने वाली पर्सनैलिटी, उसे बचपन में नज़रअंदाज किया गया था। उसको मोहब्बत की तलाश है, लेकिन उसको बहुत सी शिकायतें भी हैं अपने मरे हुए बाप से। लेकिन इस लड़की का बाप तो ज़िंदा है। मैं इसकी बात नहीं कर रही, वो मुस्कुराई। बीरबल को चंद लम्हे लगे समझने में, फिर बुरा मान के उठ खड़ा हुआ। वेरी फनी, मुँह बिगाड़ के उसकी नकल उतारता वो कमरे की तरफ़ बढ़ गया, साथ ही बड़बड़ा रहा था। आज तक तुम्हारी सुपर पावर्स का मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। क्या हो जाएगा अगर तुम मुझे लड़कियों के बारे में पहली मुलाकात में ही बता दिया करो? मगर नहीं, उसकी बड़बड़ाहट धीमी पड़ रही थी। अब वो शायद कमरे में चला गया था। हिलाल मुस्कुरा के वापस टेपेस्ट्री की तरफ़ मुतवज्जो हो गई। लूना अब फर्श पर लेटी आँखें मूंदे हुए थी। दो दिन बाद तीसरी सुबह तुलू हुई और माला अपने कैरी ऑन बैग के साथ होटल रिसेप्शन पर खड़ी दिखाई दी। पिछले दो दिन वो शूट में मसरूफ़ रही थी, जहन भी मसरूफ़ रहा था। आज सुबह से वो फारिग थी और जहन खाली। कार्ड वापस करते हुए उसने रस्मी मुस्कुराहट के साथ रिसेप्शन क्लर्क की बात सुननी चाहिए, लेकिन अल्फाज सुनाई नहीं दे रहे थे। तीन माह से कुछ भी ठीक से सुनाई नहीं देता था। शायद सुनने की ज़रूरत भी ना थी। वो जानती थी कि वो क्या कह रही होगी। सफ़र अच्छा गुजरे, दोबारा ठहरने की याद दहानी, ये वो। उसने क्लर्क के पीछे दिखाई देती शीशे की दीवार में अपना चेहरा देखा। गुलाबी सफ़ेद चेहरा, बेख्वाबी के बायस ज़रा सी सूजी आँखें, जिनको आज उसने कंसीलर से दुरुस्त नहीं किया था कि अब उन आँखों की आदत हो चुकी थी। अलबत्ता अब वहाँ कुछ था जो तीन दिन पहले इस्तांबुल आते हुए नहीं था, एक बुझी हुई उम्मीद। मोबाइल बैग में डालने के लिए उसे खोला तो वो शय दिखाई दी। क्या उसे माहिर को इसके बारे में बताना चाहिए था? हम्म, ज़रूरत ही नहीं थी। जिस शख्स ने मुझसे मिले बगैर तुम कैसे वापस जा सकती थी? माला की सोच टूट गई। चौंक एड़ियों पर घूमी, कैरी ऑन बैग भी अपने टायर्स पर घूमा। अगले ही पल उसके होंठ मुस्कुराहट में ढले। बीरबल फरीद बहुत सी मसनूई नाराज़गी लिए सामने खड़ा था। किसने कहा मैं जा रही हूँ? अब के चौंकने की बारी उसकी थी। स्वेट पैंट्स और जर्द डिज़ाइनर्स लोगो वाली जैकेट पहने बीरबल ने आँखें छोटी करके उसे देखा। वो वैसा ही था, घुंघरियाले बाल, गर्दन में चेन्स, सफ़ेद जॉगर्स, कलाइयों के ब्रेसलेट और चमकती घड़ी। चेहरा पहले से ज़रा दिलकश हो गया था। मुझे एक उड़ती चिड़िया ने बताया था कि तुम मेरे रोबोट भाई से मदद मांगने आई थी, लेकिन उसने तुम्हें इनकार कर दिया। चिड़िया ये बताना भूल गई कि माला इतनी जल्दी हार नहीं माना करती। वो दोनों अब होटल लाउंज के सोफों पर बैठे थे। ये वो सोफे नहीं थे जहाँ उस रोज़ उसने घंटों इस शख्स का इंतज़ार किया था। वो उनके दाईं जानिब रखा सेट था जो अब खाली था। आज मेज़ पर रखे फूल ताज़ा थे, उस दिन के जैसे बासी और मुरझाए हुए न थे। वैसे तुम्हें किस चीज़ ने काटा था जो तुम्हें लगा तुम माहिर बे से अपनी बात मनवा सकती हो? वेटर चाय की प्याली रख के गया तो बीरबल ने बहुत संजीदगी से पूछते हुए शक्करदान उठाया। मुझे लगा वो मेरा दर्द समझेगा। वो आज तक अपना दर्द नहीं समझा, तुम्हारा क्या खाक समझेगा? बीरबल की अंगूठियों वाली उंगलियाँ एक एक करके शक्कर की तीन डलियाँ चाय में डाल चुकी थीं। माला ने उसके चेहरे की दमकती जिल्द को देखा। वहाँ एक दाना भी ना था, सिवाय शेव के चंद मुंदमिल हुए कट्स के। तुम सुनाओ, कैसे हो? अच्छे हाल में लग रहे हो। टर्किश में कहते हैं, सबरे सबरे दन दरवेश मुरादना अरमेश। साबिर दरवेश को बिलाखिर अपनी मुराद मिल ही गई। और इस और urdu में कहते हैं, अल्लाह गंजे को नाखून ना दे। उसने अफसोस से दाएँ बाएँ सर हिलाया। बीरबल फरीद के अबरू इकट्ठे हुए। कह कौन रहा है? मैं वैसी ही हूँ। बहुत कंफर्टेबल लग रही हो। उसने आँखें घुमा के होटल लाउंज को देखा। माला धीरे से हंसती, ये मेरे क्लाइंट ने बुक करवाया था बीरबल। होटल, फ्लाइट्स सब वो पे करते हैं। मैं यहाँ से चेक आउट करके वापस नहीं जा रही, एक सस्ती रिहाइश की तरफ जा रही हूँ। बीरबल आगे को झुका और बहुत राजदारी से सरगोशी की। मेरा एक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से कोई ताल्लुक नहीं है। वो फिर से हंसती, मैं तुम्हारी तरह अमीर नहीं हूँ बीरबल, मैं सिर्फ कंफर्टेबल हूँ। जानते हो वैनकूवर में सिंगल मदर के लिए बच्चा पैदा करना और पालना कितना मुश्किल होता है। मैं एक शूट से दूसरे तक गुजारा करती हूँ। फिर उसने सर झुका के अपनी उंगलियों को देखा, नन्हे हीरे साथ डिज़ाइनर बैग। चेहरा उठाया और इस खाली कुर्सी को देखा जहाँ उस रोज़ वो बैठा था। ये सब तो एक मुलम्मा है ताकि लोग मेरी इज्जत करें। शुमाली अमेरिका में अक्सर लोग ये चीज़ें खरीद सकते हैं। बीरबल फरीद जैसे बदमज़ा होके पीछे हुआ। उसका ये तासुर कि शायद वो मशहूर होने के साथ साथ बहुत सी दौलत की मालिक भी बन गई थी, ज़ायल हो गया था। तुम बताओ, काम कैसा जा रहा है? उसने कंधे उचकाए। काम चलता रहता है, वो भमसा कहते हुए वो दाएँ बाएँ देखने लगा। माला ने बगौर उसे देखा। बेकरी कैसी है? तुमने कहा तुम सिंगल मदर हो। वो जैसे चौंक कर याद करने लगा या शायद मौजू बदल दिया। तुम्हारा वो विलन एक्स हस्बैंड तुम्हारी मदद नहीं करता? मुझे उसके खून में डूबे पैसे नहीं चाहिए हैं। वो बुरा माने बगैर गहरी सांस लेकर बोली। बीरबल वो पहला शख्स नहीं था जिसने उसे इन चार बरसों में ये बात याद करवाई थी। माही ने एक दो दफ़ा दबे अल्फाज और समर खाला ने खुल्लम खुल्ला कहा था कि उसे ज़ियाद से बच्चे के लिए पैसे मांगने चाहिए।
लेकिन ये वो लकीर थी जिसको वो कभी अबूर नहीं कर सकती थी। बदर उसका बेटा था, ज़ियाद का उससे कोई ताल्लुक ना था, ना ही वो बनने देगी। वो उसका भी बेटा है माला, और ये चीज़ कभी नहीं बदलेगी। आखिरी दफ़ा माही ने बस इतना कहा था, ये मौजू फिर ज़ेर बहस नहीं आया था। हिलाल कैसी है? उसने कनखियों से फिर से खाली कुर्सी को देखा। उस पर बैठे शख्स का हेवला सा वहाँ अब भी मौजूद था। उसकी आंखों का गुस्सा, ला ताल्लुकी, मेज़ को बजाती उसकी उंगलियां। वो अच्छी है, बहुत अच्छी। बीरबल का चेहरा चमक उठा। उसने हमारी ज़िंदगी बदल दी है, वरना पहले हमारे घर में एक इंसान और एक रोबोट होता था। अब दो इंसान हैं और एक रोबोट है। चंद लम्हे खामोशी की नज़र हो गए। उसकी चाय वैसी ही रखी थी, जबकि बीरबल अपनी चाय से वक्फे वक्फे से घूंट भर रहा था। वो देख नहीं सकती अब कि वो उदासी से बोला, लेकिन जो वो देखती है वो कोई नहीं देख सकता। वो कैसे जानती है वो सब कुछ जो वो बताती है? बीरबल ने धीरे से शाने उचकाए। ये उसका गिफ्ट है। ऐसे लोगों को सीर कहते हैं। उसको बहुत सी ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं जो हम नहीं देख सकते। लोगों की असलियत, उनकी एनर्जी वो खुद से बताती है। पूछो तो नहीं बताती। मैं अक्सर उससे पूछ मैं अक्सर उससे सवाल पूछता हूँ। खंकारा, लोगों के बारे में, लड़कियों के बारे में। वो मुस्कुराई। बीरबल ने आंखें घुमाई। अच्छा बाबा, लड़कियों के बारे में, लेकिन वो नहीं बताती और माहिर को ये बात नापसंद है। वो कहता है कि अगर हिलाल अपना तोहफ़ा सबको दिखाएगी तो ये खो जाएगा। ऐसे लोग अगर अपनी सलाहियत का इसरार ज़ाहिर कर दें तो उसे खो देते हैं। माला ने कांच की प्याली उठा के घूंट भरा। टर्किश चाय ठंडी हो चुकी थी। उसे वै, उसे वैसे भी ये पसंद ना थी। तुमने फोटोग्राफी के सिवा क्या किया चार बरसों में? बीरबल ने सरसरी सा सवाल किया। अलबत्ता आंखों का तजस्सुस ज़ाहिर हो रहा था। वो मुस्कुरा दी। नहीं, मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं आया। वो कंदरे झींप गया, फिर अफसोस से सर दाएं बाएं हिलाया। काश तुम दोनों, लेकिन बात अधूरी छोड़ दी। इस बात को मुकम्मल नहीं होना चाहिए था। और तुमने क्या किया? उसने जवाबन पूछा, बिना तजस्सुस के, सिर्फ खलूस से। मेरी ज़िंदगी वैसी ही बेरौनक है। बीरबल ने एक ठंडी आह भरी। उसके सांस में चाय के पत्तों की महक थी। बहुत सी लड़कियां आईं और चली गईं। शुरू में जिनके साथ ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब देखे, वो एकदम से मुझे घोस्ट कर देती थीं। हिलाल के होने का भी मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस वक्त भी मैं एक सिचुएशनशिप में हूँ। सिचुएशनशिप्स सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। उसने मुस्कुरा के तंबीह की। बीरबल के माथे पर बेजारी से बल पड़े। मैं मोहब्बत के मामले में शदीद बदकिस्मत हूँ। हालांकि वो जो मेरी दौलत पे सांप बन के बैठा था, उसका पत्ता भी साफ हो गया है। मेरा ख्याल था अब मैं कामयाब हो जाऊंगा, लेकिन नहीं। वो पीछे होके बैठा और उसी उदासी से छत से लटकते फानूस को देखने लगा। पता है मैं क्या चाहता हूँ माला? उसकी आंखों में कुमकुमों की रोशनी वापस झलकती दिखाई दे रही थी।
मुझे मोहब्बत करनी है। रोम कॉम मूवीज़ वाली मोहब्बत, क्रिसमस सीज़न और सरमा की मोहब्बत, हेट टू लव स्टोरीज़ वाली मोहब्बत। भले पहले हम एक दूसरे से नफ़रत करें, खूब लड़ाइयाँ हों, लेकिन फिर वो नफ़रत मोहब्बत में बदल जाए। फिर बहुत उम्मीद से माला को देखा, ऐसा होता है क्या? नहीं, उसने मुस्कुराहट दबाए गर्दन हिलाई। सारी मूवीज़ और किताबें झूठ बोलती हैं, अब लोगों को ऐसी मोहब्बतें नहीं होती। लोग बहुत जल्द मूव ऑन कर लेते हैं। एक नज़र हमसाए सोफे सेट पर डाली, जामनी कुर्सी खाली थी। बीरबल ने बुरा मुँह बना के उसे देखा। वो उसे एक भी बात ऐसी नहीं कह रही थी जिससे उसका दिल खुश हो। फिर जैसे उसे कुछ याद आया, मोहब्बत तो हुई है माहिर बे को, ऐसी तूफानी धुआंधार मोहब्बत के तुम सोच नहीं सकती। माला ने शक्करदान उठाया, लेकिन उसे ठंडी चाय में चीनी नहीं डालनी थी, सो उसे वापस रख दिया। हम्म प्याली उठा के होंठों से लगाई, बदमज़ा ठंडा शरबत। वल्लाह, बीरबल ने उंगली और अंगूठे के से कान की लौ को छुआ। ऐसी मोहब्बत तुमने कभी ना देखी होगी, ना सुनी होगी। माहिर फरीद मोबाइल पर बटन दबाता कैफ की इमारत में दाखिल हो रहा था। सुरमई सूट, गहरी टाई और जेल से पीछे को सिमटे बाल। रिसेप्शनिस्ट के करीब वो ठहरा। इस्तफसार पे अंदाज में इस्तफसारिया अंदाज में अब्रू उठा के एक नाम लिया। क्या वो ऑफिस में है? चंद माह कबल माहिर को एकदम से मोहब्बत का बुखार चढ़ा और अभी तक नहीं उतरा। यस सर, वो आपके ऑफिस में मौजूद हैं। रिसेप्शनिस्ट ने सर हिला के इतला दी। आपका इंतज़ार करते हुए उन्हें काफ़ी देर हो गई है। माहिर के चेहरे पर तफक्कुर और नदामत एक साथ उभरी। रोशन मोबाइल स्क्रीन पर वक्त देखा, मुझे देर हो गई है। वो पेशेमानी से कहता लिफ्ट की तरफ बढ़ा। उसे माहिर की इतनी परवाह नहीं है जितनी माहिर को उसकी है। वो उसकी पर, उस, वो उसका परवाना बन चुका है, उसके दाएं बाएं घूमता है। लिफ्ट ऊपर थी। माहिर ने कॉल का बटन दबाया और बेचैनी से घड़ी देखी। वो देर से जगा था, ऑफिस आने में भी देर हो गई। लिफ्ट नीचे आके ही नहीं दे रही थी। वो तेज़ी से सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया। चमकते बूट कदम कदम जीने अबूर करने लगे। वो उसे कैसे इतना इंतज़ार करवा सकता था? वो उसकी मोहब्बत में बहुत बहुत गैर फितरी अंदाज में डूब चुका है। वो उसकी हल्की सी नाराज़गी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। हर वक्त हर वक्त उसको खुश करने में लगा रहता है। वो तेज़ी से जीने तय कर रहा था, साथ ही लब काट रहा था। उसे घर से जल्दी निकलना चाहिए था। वो पूरे पच्चीस मिनट लेट था और वो कभी इतना लेट नहीं होता था। अगर वो कहे ये दिन नहीं रात है तो माहिर सारी दुनिया को ये साबित करके दिखाएगा कि ये रात है। वो कहे मुझे तारे तोड़ के ला दो तो माहिर बे अगली फ्लाइट से आसमान पर चले जाएंगे। मेन हॉल में बने केबिन्स में आर्किटेक्ट्स और डिज़ाइनर्स काम में मसरूफ़ दिखाई देते थे। वो तेज़ी से केबिन्स के दरमियान से गुजरने लगा। बहुत से लोग उठ खड़े हुए। सलाम, वेलकम। शबनम शबनम भी अपने डेस्क से डेस्क से ताज़ीमन उठी। वो कुछ कहने लगी लेकिन माहिर ने हाथ उठा दिया। बाद में फिर वो अपने दरवाजे तक रुका, गर्दन मोड़कर शबनम को देखा। दो टर्किश कहवे हम दोनों के लिए और ऑफिस का दरवाज़ा खोला।
तुम छब्बीस मिनट लेट हो, खफासी आवाज़ ने उसका इस्तकबाल किया। मैं तो माहिर और उसकी मोहब्बत के नज़ारे देख के शदीद अजियत में मुब्तला हूँ। यानी कोई कैसे अचानक किसी की मोहब्बत में इतना डूब सकता है? सच क्रिंज। बीरबल ने झरझरी ली। वो चाय के घूंट भरते हुए बगौर उसे देख रही थी। वो खामोश हुआ तो माला ने प्याली रखी। कांच की चीनी की प्याली की पिर्च से टकराने की छनक बुलंद हुई। अच्छा है ना, वो इस लड़की के साथ खुश रहेगा। कौन सी लड़की जिसकी तुम बात कर रहे हो? बीरबल शैतानी अंदाज में मुस्कुराया। माहिर बे को किसी लड़की से मोहब्बत नहीं हुई? उसने नासमझी से बीरबल को देखा, प्याली नीचे रख दी। वो आगे को झुका और एक एक लफ्ज़ पे जोर देकर बोला, माहिर आफंदी को लड़की के बाप से इश्क हो गया है। सॉरी, मैं देर से जागा था। वो माजरत करते हुए अंदर दाखिल हुआ। अब्दुल मालिक फरीद उसकी कुर्सी पर बैठे थे, हमेशा की तरह सर्द तासुरात वाला चेहरा लिए, जिसकी लकीरों में चार बरसों ने इजाफा कर दिया था। घने सफ़ेद बाल जेल से पीछे को जमे हुए थे और वो एक हाथ में नन्ना सा पत्थर घुमा रहे थे जो मेज़ के वस्त में रखा था। उंगलियों में नगीनों और कीमती पत्थरों वाली सिल्वर अंगूठियां वैसी ही दमक रही थीं। फिर आज ट्रैफिक बहुत था, खुदा करे दिन अच्छा गुजरे। वो खुद को मलामत करता सामने वाली कुर्सी खींच के बैठा। मालिक फरीद ने हल्के से शाने उचकाए, चेहरे पर नागवारी औत कराई। तुमने मेरा आधा घंटा ज़ाया किया, सॉरी। वो इस कुर्सी पर कदरे गैर आरामदेह सा बैठा था, उसे इसकी आदत न थी, लेकिन बिना एतराज़ किए वो अपने फोल्डर से कागजात निकाल के सामने रखने लगा। मालिक फरीद अब उसी खुफकी से कुछ कह रहे थे। मालिक फरीद, तुम्हारी चचा हमारे ख़ानदान का बड़ा रोबोट, वो तनक के कह रहा था। मंगनी उसने ज़ारा से की है, लेकिन रिश्ता उसका जैसे मालिक से बदल गया है। मालिक फरीद उसी चिड़चिड़े अंदाज में कुछ कह रहे थे जब वो नरमी से बोला, ठीक है, तुम जैसे कह रहे हो वैसे ही कर लेते हैं। अब्दुल मालिक फरीद रुक गए, अबरू इकट्ठे करके बगौर उसे देखा। तुमने मेरी लिखी गई रिकमेंडेशंस पढ़ी भी हैं? माहिर ने प्रिंट शुदा सफ़ा दो उंगलियों से उठा के ऊंचा उठाया, जिस पर सुर्ख कलम से जगह जगह पॉइंट्स लिखे थे और फिर उसे मालिक के सामने रखा। ट्रैफिक में ट्रैफिक में फंसा मैं यही कर रहा था। ये शबनम ने मुझे कल शाम ही भेज दी थी। हम वैसे ही करेंगे जैसे तुम कह रहे हो। वो उसी तहम्मुल और ताबेदारी से कह रहा था। दोनों बाजू कुर्सी के हत्थे पे जमा के बैठे मालिक फरीद ने बगौर उसको देखा। माहिर का चेहरा बेतासुर था या शायद मुतमईन, वो किसी बहस के बगैर मान गया था। शोर? उसको मशकूक नज़रों से देखते गैर इरादी तौर पर इस पत्थर को मेज़ के किनारे से रगड़ रहे थे। दाएं बाएं दाएं बाएं। शोर? वो जबरन मुस्कुराया। पत्थर रगड़ने से चीं चीं की नागवार तरीन आवाज़ उठ रही थी। किनारे की लकड़ी कदरे भुर भुर के नीचे भी गिरने लगी थी। माहिर की कुर्सी के हत्थे पे जमी हथेलियां भींच गईं, लेकिन चेहरे पर वही मुस्कुराहट कायम रही। शबनम कॉफ़ी की ट्रे लिए अंदर दाखिल हुई और बारी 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 दोनों के सामने प्यालियां और पानी के गिलास रखे। मालिक सोच भी मालिक सोच में डूबे अभी तक मे, पत्थर मेज़ के कोने से रगड़ रहे थे। नागवार आवाज़ पे शबनम के अब्रू इकट्ठे हुए बेख्तियार माहिर को देखा। उसने नफ़ी में आंखें हिलाई। वो जब्त करके खामोश रही। कभी कभी मुझे लगता है कि जैसे मालिक ने माहिर पे सहरे इश्क कर दिया है। बीरबल ने एक नई थ्योरी पेश की तो वो धीरे से हंसती और प्याली नीचे रखी। कांच शीशे से टकराया। छन बुलंद हुई। हर कोई हर एक पर सहरे इश्क नहीं कर रहा। अब्दुल मालिक फरीद एक अच्छे इंसान हैं और तुम्हारे भाई को बिलाखिर उनकी कदर मालूम हो गई है। बीरबल का मुंह बन गया। मैं भी किसी से पूछ रहा हूँ, मैं भी किससे पूछ रहा हूँ जिसको इंसानों की पहचान में सर्टिफिकेट हासिल है। माशाअल्लाह। सर दाएं बाएं हिलाते हुए ठंडी सांस भर के कहा और इशारा करते हुए वेटर को बुलाने लगा।